सीने में सुलगते हैं अरमां, सीने में सुलगते हैं अरमां, आँखों में उदासी छाई है, ये आज तेरी दुनिया से हमें तकदीर कहाँ ले आई है, सीने में सुलगते हैं अरमां। एक ऐसी आग लगी मन में। जी हाँ, Sahitya Tak में आपका स्वागत है हमेशा की तरह, और ये कहानी फिल्मी है। मैं आज इसी गाने का जिक्र जो अभी मैं गा रहा था, उन्नीस सौ इक्यावन की film tarana, उस फिल्म का गीत है ये। अब आप समझ लें कि अगर आप जोड़े तो आज दो हज़ार बाईस है और इस बीच लगभग सत्तर बहत्तर साल का वक्त पूरा गुजर गया और ये गाना अभी भी ताज़ा तरीन है, ताज़ा दम है। और ये गाना जो है वो तलत साहब की आवाज़ में है और साथ में Lata Mangeshkar हैं। कहा जाता है कि तलत साहब की आवाज़ इतनी सुरीली थी कि लता जी भी एक बार उनके साथ गाने के पहले थोड़ा सचेत हो जाती थी कि उनके सुरों को कैसे मैच करना है। लेकिन इस जादू को संगीतबद्ध करके, कायदे में बांध के और उसको लय में बिठाने का काम किया था anil biswas साहब ने। anil biswas साहब ने इस गीत की धुन, अब आप ये आपको जानकर ताज्जुब होगा, जैसा मैंने बताया आपकी कि लगभग सत्तर बहत्तर साल का वक्त इस गाने को हो गया है, लेकिन इस गाने की धुन जो है वो बामुश्किल तमाम पंद्रह मिनट में तैयार हो गई थी। ये बड़ी जब अपने आप में बड़ी दिलचस्प बात है। हुआ कुछ यूँ कि प्रेम धवन साहब film tarana के गीत लिख रहे थे और जैसा कि होता था उस दौर में कि आमतौर पर संगीतकार और गीतकार दोनों साथ बैठते थे। कभी कभी संगीतकार ने धुन अपनी पहले तैयार कर ली है तो गीतकार को उसके हिसाब से अपना गाना लिखना पड़ता था, और कभी कभी ऐसा भी होता है गीतकार ने अपने गीत लिख लिए हैं तो संगीतकार उसके ऊपर अपनी धुनें सेट करता था। तो हुआ कुछ यूँ कि प्रेम धवन साहब को किसी से मिलने जाना था। सुरिंदर कौर जी उस ज़माने की बहुत बड़ी मशहूर सिंगर थी, जिक्र जो है वो ये ऐसा मिलता है कि वो उनसे मिलने के लिए वो जा रहे थे। तो उन्होंने anil biswas जी से कहा कि भाई ऐसा है कि चलते हैं, रास्ते में थोड़ी बातचीत भी होती रहेगी, इस बीच में आपको film tarana के गाने भी दे दूंगा, आप गानों को एक बार देख भी लीजिएगा, और मैं सुरिंदर कौर जी से मिलने चला जाऊंगा, उस वक्त आप थोड़ी दूर चाहें तो समंदर के किनारे यूं ही घूम भी लीजिएगा, मैं आता हूँ तब से। इस बीच क्या हुआ कि उस कार के सफ़र में बातचीत जो होती रही सो थी। प्रेम धवन साहब ने जो गाने लिखे थे film tarana के लिए, जिसमें कि दिलीप साहब और Madhubala हैं, वो गानों की लिस्ट इनको दे दी anil biswas जी को, और उसके बाद वो चले गए सुरिंदर कौर जी से मिलने के लिए।
आ, उसके बाद जब प्रेम धवन साहब आते हैं नीचे, तो जो गाना अभी मैं कह रहा था कि सीने में सुलगते हैं अरमा आंखों में उदासी छाई है, इतना शानदार गीत जिसमें हल्का सा राग यमन का एक पुट आता है, हल्का सा उसका अंदाज़ आता है। जब प्रेम धवन साहब पंद्रह मिनट की मुलाकात करके सुरिंदर कौर जी से आए हैं anil biswas साहब को लेके साथ चलने के लिए वापस, तो anil biswas जी ने कहा कि मैंने ऐसे ऐसे इस गाने की ये धुन तैयार कर दी है। और उसके बाद वो धुन प्रेम धवन साहब को उन्होंने सुनाई। प्रेम धवन साहब ने वो धुन सुनी, उनको बहुत पसंद आई, जैसा कि आज तक हम पसंद करते आ रहे हैं। और जो लेखक प्रेम धवन साहब थे, जो उस गीतकार थे, वो anil biswas जी की इतनी तेज़ी से तैयार की गई धुन और इतनी तेज़ी से काम करने की जो उनकी क्षमता थी, और वो भी आला किस्म का काम करने की, जिसको बोलते हैं कि उत्कृष्ट काम कर देना, उसके कायल हो गए। इसका जिक्र प्रेम धवन साहब भी करते हैं। तो ये था anil biswas साहब के धुनों का जादू, और ये था तलत महमूद साहब की गायकी का अंदाज़, और यही वजह थी, और प्रेम धवन साहब के लिखने का भी अंदाज़, यही वजह है कि आज भी सीने में सुलगते हैं अरमा जैसे गाने जो हैं वो हमारी फिल्मी दुनिया के वो चमकते हुए सितारे हैं जो हमेशा जगमगाते रहेंगे। आ, मुझे उम्मीद है आपको ये कहानी पसंद आई होगी। किसी और कहानी के साथ फिर हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए इजाज़त दें। नमस्कार।